Vikas. Daddy by Sylvia Plath. Question number देना है। Some famous poems of Sylvia Plath 1932 to 1963 are Daddy, Spinster, Age, Mary's Song and The Moon and the Yew Tree. अब पोइट के बारे में, Sylvia Plath was an American poetess. तो पोइटिस के लोग आजकल पोइट भी लिखते हैं, पोइट भी कर सकते हैं, पोइटिस है, हमको शब्द है तो कहने पोइटिस लिखें। She composed Daddy one month after she separated from her husband, Ted Hughes. एक महीना सेपरेशन के बाद तब ये लिखी है, तो बहुत दुख इस कविता में है। She ही टेड के लिए आया, हस्बैंड जो है refuse to stop his affair with another lady. तो हस्बैंड को दूसरे के साथ अफेयर था, तो वाइफ बोली मत बंद कीजिए, तो कहना हम नहीं बंद करेंगे। तो इसी गुस्से से वो सेपरेट हो गई, ठीक है। और देखिए क्या कहती है, Sylvia Plath says that Ted beat her two days before she miscarried. समझे, उसको पिटाई की, उसका हस्बैंड उसको पीटा और दो दिन के बाद उसको मिसकैरेज हो गया, मैंने बच्चा होने प्रेग्नेंट थी तो बच्चा गिर गया उसका बच्चा। देखिए क्या क्या, ही वांटेड हर डेड, और उसका हस्बैंड ऐसा पपियाहा था, पापी था, क्या चाहता था, था कि तुम मर जाओ तो सो भला है। कितना तो शौक लगा, समझिए। तो उसके सिल्विया प्लैथ के दर्द को आप समझिए। पेज टू करो बेटा। The tragic events of her life are reflected in Daddy, Spinster and other confessional poems. तो उसकी जो कविताओं में देखिएगा जो दर्द जो है ना पुरुषों के खिलाफ, वो प्रकट होता है। Sylvia's father died when she was ten. उसके पिता भी दस साल की उम्र में मर गए। I was ten when they buried you. तो पोएम का कोटेशन है, और कुछ लोग बोलते सातवें साल में मर गए, आठवें नहीं, पोएम का कोट हम कर रहे हैं। I was ten when they buried you, हम दस साल के थे उस समय तो आपको दफना दिया गया। क्रिश्चियन में तो दफना दिया जाता है डेड बॉडी को। The poetess is angry with her father that she left her in childhood and she had to suffer much. उसको इस पापा को इस बात को गुस्सा है कि आप हमको इतना जल्दी छोड़ के चले गए, तो आपके इस कारण से मुझे बहुत कष्ट झेलना पड़ा जिंदगी में। बिना बाप के बेटी को तो कष्ट होता ही है। The anger in Daddy and Spinster is expressed against all the male members of the society. देखिए, पापा से गुस्सा है, हस्बैंड से गुस्सा है, और पुरुष जाति से उसको गुस्सा है। Black shoe is a symbol of oppression. Black shoe है अत्याचार का प्रतीक है। She was oppressed for thirty years, तीस साल तक उसको सताया गया। अच्छू The sound of sneezing, छींकने की आवाज़, अच्छू छींक। She she could not sneeze or breathe because of fear of her father. Father भी जो दस से इतना दबंग थे, भयानक थे कि उसके डर से वो सांस नहीं ले सकती थी, छींक नहीं सकती थी। देखिए उसका कितना कष्ट का जीवन है। हस्बैंड भी वैसा मिला, पिता भी वैसे मिला। पेज थ्री करो विकास। Thank you विकास। आप देखो, Sylvia Plath has images of contempt for her father. अपने पापा के लिए उसको घृणा है और कैसे वो बताते बताते हैं। फॉर फिर से, Sylvia Plath has images of contempt for her father, husband and male members of the society. सबों के लिए नफरत है, लेकिन ये जो कविता एडिट किया ना उसके हस्बैंडे कर दिए हैं, तो लगता है अपना अपने खिलाफ जो लिखी है, उसके हस्बैंड के खिलाफ जो लिखी उसको हटा दिया है। लेकिन हम देखिए ये सब खाली फादर ही नहीं है, फादर तो दस साल तक होती, लेकिन हस्बैंड ने बेसी दिन उसके साथ रहा। तो देखिए क्या है, मार्बल हैवी घासली स्टैचू, बहुत भयंकर भारू भू भारी, वेरी हैवी घासली स्टैचू। देखिए बहुत सारा एग्जाम्पल दिए हैं जो आपको नहीं जल्दी याद तो छोड़ दीजिए। अब देखिए क्या है, क्या इमेज है, ऑफ वॉर्स वॉर्स वॉर, लड़ाई लड़ाई लड़ाई, मारपीट, झगड़ा झगड़ा झगड़ा। ये सब इमेज किसका है? पापा का है, उसके हस्बैंड का है। बेसिक तो हमको लगता है हस्बैंडे का ये इमेज सब है। I never could talk to you, पापा का आप तुमसे आप बात भी नहीं कर सकते बढ़िया से। I thought every German was you. German तो भयंकर सोल्जर होता है, खूंखार सब होता है। कहता हमको लगता है हर जर्मन आप ही थे। You you will पापा के लिए आ सकता है, लेकिन हमको लगता है हस्बैंड के लिए भी आ रहा है ये। I have always been scared of you, आपसे हमको बराबर डर लगता होगा, हस्बैंड से डर लगता होगा, पापा से भी डर लगता होगा। ये देखिए लुफ्ट वाफो क्या है, लुफ्ट वाफो ये जर्मन एयरफोर्स का है। जर्मन एयरफोर्स से भयंकर डर लगता है, बॉम्बिंग वो लोग करते रहता था इंग्लैंड में। कहता उसी तरह आप, आपसे मुझे डर लगता था। पोइटिस कहती है, सिल्विया प्लैथ कहती है कि आपसे बहुत डर लगता था। ठीक है, पैंजी मैन, टैंक ड्राइवर, ये भी भयंकर ही होता है। ये सब, ये सब जो एडजेक्टिव आया है पापा के लिए आया है, हस्बैंड के लिए आया है। Brute heart of a brute like you, brute मतलब राक्षस दिल है, और राक्षस का राक्षस का दिल कितने देख रहे हैं। The vampire who said he was you and drank my blood for seven years. Vampire मतलब तो भूत जो लोगों का खून चूस लेता है। कहता वो वैम्पायर कौन थे? तुम थे जो मेरे खून को पिए फॉर सेवन ईयर्स। अब देखिए, the villagers never like you, और गांव वाले लोग जो इनोसेंट निर्दोष होते हैं आपको कभी पसंद नहीं करते थे। एंड लास्ट में गाली देते थे, you bastard, bastard गाली एकदम। कहता वो अपने पापा को गाली दे, you bastard गाली देती है। तो उसको पापा से नफरत है, हस्बैंड से नफरत है, बहुत मैंने ज़िंदगी से भी नफरत है। पन्ना पलटो बेटा, क्या पेज फोर में हमारे हैं। तो बहुत पावरफुल पोएम है ये, है ना, बहुत पावरफुल पोएम है। Sylvia Plath is a feminist. Feminist मतलब वो औरतों का पक्ष लेती है। This means that she supports the belief that women should have the same rights as men. वो ज़्यादा औरत भी पुरुष की तरह मजबूत रहे, बराबर हक मिले। In the poem Daddy, she speak against the injustice that has been done to women. औरतों पर जो अन्याय किया गया है उसके खिलाफ वो बोलती है। अब देखिए, the First World War 1914 to 18 had an impact on T S Eliot's The Waste Land. First World War का असर द वेस्टलैंड में पड़ा। The Second World War 1939 to 45 had an impact, नहीं, has had an impact on Sylvia Plath's Daddy. फिर से, the Second World War 1939 to 45 has had an impact on Sylvia Plath's Daddy. मतलब इम्पैक्ट तो पहले वाले अभी उसका असर देखा जा सकता है, प्रेजेंट परफेक्ट है ये। Sylvia Plath considers the male members as Hitlers. पुरुषों को क्या वो मानती है? हिटलर होता है, खूंखार, बदमाश, बहुत मारपीट करने वाला, लड़ाई करने वाला, क्रूअल, कठोर, ठीक है। Sylvia Plath considers male members as Hitlers, cruel Germans and members of the Nazi Party. She considers herself and women as weak and innocent Jews. और अपने को औरतों को कहते हैं इनोसेंट, निर्दोष जो यहूदी सब बेचारा निर्दोष होता है, मारपीट नहीं कर पाता है। खाली ठीक है, पल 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 पेज फाइव में हमारे हैं। हाँ, डैडी इज इन, अब देखिए कंटेंट करें अब स्टाइल पर। Daddy is in free verse. This means that the poem does not follow any particular rhyme or rhythm. The poem gives importance to the ideas that Sylvia Plath wants to give to her readers. विचारों पर, विचार को देखो, राइम रिदम को मत देखो। The poem has 16 stanzas, 16 stanza का है। Each stanza has 6 lines. This gives a pattern to the poem. तो पोएम में पैटर्न एक हो जाता है। 6 हम पक्का नहीं, आप देख लीजिए, चेकअप कर लीजिए सिर्फ क्या लाइन है, ठीक है। There is a fine use of assonance. आप देखिए एग्जाम्पल है, एसोनेंस का बहुत अच्छा यूज हुआ है। देखिए, you do not do, you do not do, अच्छू, the same vowel sound is repeated. O देखते O O O O double O, तो वावल साउंड जो रिपीट होता है वो जाता है assonance. Alliteration is used in, alliteration is used brute heart of a brute. R है यहाँ पर, टी है, आर है, टी है, आर है, टी है, तो ये उसको होता है alliteration. Daddy daddy you bastard, D D D D, यहाँ पे डी, तो ये सब, ये सब, ये सब क्या है? एलिट्रेशन। पलट पलटो बेटा। अब ये लास्ट पेज है। हाँ है। In an alliteration the same consonant sound is repeated. Consonant repeat हो गया alliteration. To conclude, in content and style Daddy is a unique poem, मैंने बेजोड़ कविता है। The poem shows the frustration of the western society after the Second World War. Second World War जो फ्रस्ट्रेशन हुआ औरतों का इसमें दिखाया गया है। लेकिन हाँ, इस, इस तरह ज़िंदगी हो तो वो फ्रस्ट्रेटेड लेडी थी, इसीलिए आप लोगों को सिल्विया प्लैथ की बात को नहीं मानना। ज़िंदगी में बहुत खुशहाली है, उसमें जीना है, न कि <laughs> उस तरह रोते रहना है। That's all, thank you very much.
और यदि अच्छा लगा हो तो शेयर, सब्सक्राइब और लाइक कीजिए। यदि ख़राब लगा हो या कोई दिक्कत हो तो खबर कीजिए। व्हाट्सअप नंबर इतना eight two one zero two eight nine seven three three two, retired professor B K Mishra. हम बहुत काम नहीं लिख पाए, बहुत सारा आपका रिक्वेस्ट है, पेंडिंग है। हम बोला एम ए इंग्लिश वाला कर लेते हैं तो, तो, तो फिर आपका भी करेंगे धीरे धीरे। फिर यह विकास का है eight four three four two nine one six six four विकास का है। टीबी पेशेंट खेदन को जो मदद करते हैं उनके रिक्वेस्ट को हम लोग प्राथमिकता देते हैं। आर्थिक मदद इस नंबर पर करें, PhonePe, Google Pay, Paytm eight four three four two nine one six six four. We give priority to those students who help our TB patient. Khedan on the numbers given above. That's all. Thank you and bye-bye.